के कुशेश्वर स्थान विधानसभा क्षेत्र में शुक्रवार को लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के महिला प्रकोष्ठ के प्रदेश उपाध्यक्ष अंजू देवी के आवास पर एक दिवसीय सदस्यता अभियान की शुरुआत की गई। कार्यक्रम की शुरुआत में अंजू देवी की अध्यक्षता में शुरू किया गया। इस दौरान पार्टी के पदाधिकारी आजीवन सदस्य को बनाया गया। इस दौरान अंजू देवी ने कहा कि लोजपा रामविलास बिहार में होने वाले मध्यावधि चुनाव की भी तैयारी जोर शोर से कर रही है। जिस तरीके का हालात बना हुआ है बिहार में, वैसे सरकार 2025 तक नहीं चलने वाली है और बीच में ही मध्यावधि चुनाव कभी भी हो सकता है। इसके लिए भी हमारी तैयारी जोर शोर से है। उन्होंने आगे कहा कि बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट को सरकारी एजेंडे में नहीं जोड़ा गया। जिस तरीके से सात निश्चय योजना है, उसी तरह से तरीके से बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट को भी जोड़ने की बातें दिवंगत नेता रामविलास पासवान भी कहते थे, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। आगे अंजू देवी कहती है कि किसी भी पार्टी का कार्यकर्ता ही पार्टी की रीढ़ की हड्डी होती है, इसलिए कार्यकर्ता का मान सम्मान सभी पदाधिकारी को देना चाहिए। साथ ही अंजू देवी ने नीतीश सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि आज बिहार में स्वास्थ्य व्यवस्था, शिक्षा व्यवस्था, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। उन्होंने आगे कहा कि बिहार में कभी भी सरकार में आपराधिक घटनाएं अधिक से अधिक होती जा रही है। इस तमाम चीज़ों की जिम्मेदारी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की है। नए सदस्यों के साथ पारी की शुरुआत नए तरीके से करेंगे। वहीं इस दौरान मुख्य अतिथि के रूप में बिहार प्रदेश सदस्य सदस्यता प्रभारी संजय रविदास की मौजूदगी में नंद किशोर शर्मा, श्रवण यादव, आशीष कुमार पाठक, गणेश पाठक, अरविंद पासवान, मदन पंडित, जयशंकर पासवान, लाल मोहर पासवान, पप्पू कुमार राय सहित दर्जनों कार्यकर्ता उपस्थित रहे।